देखिए, अगर आप इनकम टैक्स फ़ाइल करते हैं रिटर्न या नहीं करते हैं, दोनों ही स्थितियों में अब आपको बहुत ही सावधान हो जाने की आवश्यकता है, क्योंकि सरकार ने नियमों में, ITR के नियमों में बहुत से बदलाव किए हैं उनके प्रावधानों में, और ये प्रावधान आपके छुपाए हुए धन को खोज लेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ICAI, the Institute of Chartered Accountants of India की इलाहाबाद शाखा की PDC के अध्यक्ष डॉक्टर नवीन सी अग्रवाल जी। हम उनसे जानना चाहेंगे कि सरकार ने इन्हें दो तीन सालों में जो बदलाव किए हैं, इससे जो आयकर दाता है वो कुछ ज़्यादा ही परेशान है या उसकी लिए राहत के लिए कुछ सरकार ने व्यवस्था की है, ये जानना हम चाहेंगे। अग्रवाल साहब, आप बताएँ कि क्या बदलाव किया है, उससे किसको राहत मिल रही है।
स्नेह मधुर जी, आपने वर्तमान में बहुत ही महत्वपूर्ण विषय के विषय में चर्चा कर, कर रहे हैं और आयकर विभाग वर्ष प्रतिवर्ष संशोधन करके इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का बृहत स्तर पर उपयोग कर रहा है, जिसके माध्यम से 50 तरीके के लेन देनों की पूरी जानकारी इनकम टैक्स विभाग के पास उपलब्ध है। करदाता परेशान न हो, इसलिए ये सारी जानकारी इनकम टैक्स रिटर्न के जमा करने से पहले उसको उपलब्ध कराई जा रही है, जिसके पीछे उद्देश्य है कि आप विभाग के पास उपलब्ध जानकारी को ध्यान में रखते हुए ही अपनी आयकर की रिटर्न जमा करें।
एक बात मैं पूछना चाहूँगा, आपने कहा कि 50 तरह की जानकारियाँ, क्या ये 50 तरह की जानकारियाँ पहले सरकार के पास नहीं होती थी क्या? ये लोग छुपाते थे, और अब वो कैसे आप एक्सेस कर ले रही सरकार, और सरकार आप ही को बता रही है कि आपने पैसा यहाँ रखा हुआ है या ये लेन देन किया हुआ है। क्या इसके लिए कोई सॉफ्टवेयर डेवलप किया है, टेक्नोलॉजी में कुछ बदलाव हुए हैं, किस तरह से ये, ये, ये इस तरह से आयकर दाता के पैसों की तह की में चली जा रही है सरकार?
बिल्कुल सही प्रश्न किया है इसने मधुर जी आपने। पहले इतने विषयों की जानकारी नहीं हुआ करती थी। पहले आयकर अधिनियम के अंतर्गत एक फॉर्म इंट्रोड्यूस किया गया था 26 AS, और उसमें कुछ भुगतान और <clears throat> काटे गए कर की जानकारी होती थी, लेकिन अब और संशोधन करके 50 तरीके के होने वाले लेन देनों के संबंध में जिन संस्थाओं के माध्यम से वह लेन देन हो रहे हैं, उन संस्थाओं के ऊपर यह ऑब्लिगेशन रखा गया है कि जहाँ भी वो लेन देन हो, उसकी जानकारी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को दें। जैसे पहले भी था कि अगर हम कोई संपत्ति का क्रय विक्रय कर रहे हैं, उसकी जानकारी जा रही थी, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट टैक्स काट रहा था, उसकी जानकारी जा रही थी। अब जैसे अगर एक करोड़ से ज़्यादा का नकद निकाला जाएगा एक वित्तीय वर्ष में बैंक से तो उसके ऊपर भी टीडीएस करना होगा और उसकी जानकारी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को देनी होगी। उसी तरीके से जितने भी म्यूचुअल फंड हैं, उनके ऊपर ऑब्लिगेशन डाला गया है कि किसी भी प्रकार का अगर विनियोजन किया जा रहा है तो उसकी जानकारी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को दें। पहले करदाता यह समझ रहा था कि मैंने किसी एक म्यूचुअल फंड में एक निश्चित धनराशि, उदाहरण के लिए पाँच लाख रुपए विनियोजित किए हैं और जब मैं उसका पैसा भुगतान पाऊँगा तब मुझे इनकम टैक्स देना होगा या बताना होगा। ऐसा नहीं है। अब परिवर्तन के फलस्वरूप अगर वो धनराशि उसी दूसरी योजना में ले जाई जा रही है तो मुझे उस दशा में, उस स्थिति में long term short term capital gain को कैलकुलेट करना होगा, क्योंकि ये जानकारी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास पहुँच चुकी है, जो Annual Information Statement के माध्यम से इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास है।
अच्छा, ये तो ये Annual Information Statement है जो शायद नवंबर 2021 से लागू किया गया है। इसके माध्यम से आ, सरकार की एक्सेस उन अकाउंट्स में हो गई है जहाँ आपने पैसा छिपा रखा है या जमा कर रखा है, लेकिन उसकी इंफॉर्मेशन आप खुद रिवील नहीं करते थे। जैसे पोस्ट ऑफिस में लोग, बहुत से लोग पैसा जमा करते थे। पोस्ट ऑफिस के बारे में आपको क्या सोचना है कि पोस्ट ऑफिस में?
बिल्कुल सही कहा आपने, एक नवंबर 21 से एआईएस लागू हुआ है। पूरी जानकारी 50 तरीके के लेन देन की डिपार्टमेंट के पास पहुँच चुकी है और उसके तहत वो जानकारी ध्यान में रखना आवश्यक है। पोस्ट ऑफिस के बारे में भी पहले पोस्ट ऑफिस के माध्यम से पूरी जानकारी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट तक नहीं पहुँचती थी, लेकिन अब पूरे देश के पोस्ट ऑफिस के माध्यम से, चाहे वो टाइम डिपॉजिट हो, एमआईएस हो, उसके बारे में पूरी जानकारी डिपार्टमेंट के पास पहुँच रही है।
तो अच्छा, पचास तरह के लेन देन और क्या नाम हो, हो सकते हैं? जैसे एक तो पोस्ट ऑफिस हो गया।
जी जी, वो पचास तरीके के जो लेन देन हैं उसमें पोस्ट ऑफिस में कैश के ट्रांजैक्शंस हैं, उसमें पोस्ट ऑफिस में टाइम डिपॉजिट हैं, उसमें म्यूचुअल फंड ट्रांजैक्शंस हैं, उसमें पासपोर्ट से जुड़े हुए ट्रांजैक्शंस हो सकते हैं, मतलब फॉरेन रेमिटेंसेज अगर की गई हैं वो उसके अंतर्गत शामिल उसमें हो रहे हैं, प्रॉपर्टी का क्रय विक्रय उसके अंतर्गत हो रहा है, वो वो भी उसके अंतर्गत आ रहा है। और उसी के साथ साथ म्यूचुअल फंड ट्रांजैक्शन मैंने आपको बता ही दिया। आ, उसी के साथ साथ रुकिए एक मिनट रुकिए इसको।
तो इस तरह से कोई भी वित्तीय लेन देन आप करते हैं तो इसकी जानकारी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को हो ही जाएगी। हम्म।
जी।